सभी को मेरा नमस्कार। तो मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था कि मैं एकांकी के Semster-4 का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डालूँ, क्या क्या आता है। तो पेपर टेन का है ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सब मिला के सिलेबस के हिसाब से। तो ये मेरे एग्ज़ाम टाइम पूछा गया था, मैं खुद से भी कुछ रिलेटिव और बता दूँगी। तो देखिए, पहला जो क्वेश्चन है वो है रेवती किस एकांकी की पात्र है। तो इसमें जो लिखा हुआ है ताई, ये गलत है, ताई नहीं है, नए, नए मेहमान, ठीक है, जो हमारे सिलेबस में है। तो वही रेवती उस एकांकी की पात्र है, विश्वनाथ की पत्नी पत्नी थी। और उसमें वो भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है कि नए मेहमान के जो मुख्य पात्र थे वो कौन थे, तो विश्वनाथ जी होंगे। आ, उनके कितने बच्चे थे, तो दो बच्चे थे उनके, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट फिर देखते हैं क्या है। एकांकीकार भुवनेश्वर के किसी एक एकांकी के नाम लिखें। तो आप लोग खुद स्ट्राइक एकांकी जो हमारे सिलेबस में पढ़ना है Semster-4 core-10 में, जिसमें स्ट्राइक एकांकी पढ़ना है, उसके जो लेखक है वो भुवनेश्वर जी ही है। तो आप ये इजीली लिख सकते हैं कि स्ट्राइक एकांकी भुवनेश्वर जी के हैं। फिर है गा, सुभाष चंद्र किस एकांकी का पात्र है। जो सुभाष चंद्र है वो किस एकांकी के पात्र थे, तो हमारे सिलेबस में है सीमा रेखा एकांकी, उसके पात्र सुभाष चंद्र जी थे, ठीक है। फिर है घा, कविता तो कोमल हृदयों की चीज है, यह पंक्ति किस एकांकी की है। ये जो पंक्ति बोला गया है कि कविता तो कोमल हृदयों की चीज है, यह पंक्ति जो है वो किस एकांकी से लिया गया है, तो भोर के तारा एकांकी से लिया गया है, जिसके बारे में आप लोगों पढ़े हैं, हम आप लोगों के सिलेबस पे भी है। उसके बाद है स्ट्राइक किस प्रकार के एकांकी है। जो स्ट्राइक एकांकी है जो भुवनेश्वर जी के द्वारा लिखी गई है वह किस प्रकार की एकांकी है, तो यह सामाजिक प्रकार की एकांकी है, ठीक है। फिर है चा, सीमा रेखा के एकांकीकार का नाम लिखें। सीमा रेखा जो है वो एकांकीकार में उनके लेखक कौन है एकांकी का, सीमा रेखा का, तो विष्णु प्रभाकर जी है, ठीक है। अच्छे से याद रखिए आप लोग, विष्णु प्रभाकर जी है। फिर है छाया किस एकांकी की पात्र है। छाया जो है वो किस एकांकी की पात्र है, तो भोर का तारा का ये वो पात्र है। फिर है मम्मी ठकुराइन एकांकी है या नाटक। मम्मी ठकुराइन जो आप लोगों को पढ़ना है वो एकांकी है या नाटक है, आप लोग पढ़ भी चुके होंगे, तो वो एकांकी ही है, ये हमारे सिलेबस में ही है core-10 पेपर में। फिर है उदय शंकर भट्ट की किसी एक रचना का नाम लिखे। उदय शंकर भट्ट जो लेखक है, जो आ, अभी आप लोग सिलेबस में पढ़े हैं, मेरा भी वीडियो अपलोडेड है इस पे नए मेहमान पे, जिनके लेखक उदय शंकर, शंकर भट्ट है। तो इजीली आप इसको लिख सकते हैं कि उदय शंकर भट्ट की किसी एक रचना का नाम लिखे, तो नए मेहमान। फिर है विश्वनाथ किस एकांकी के पात्र हैं। वही जो रेवती इनकी पत्नी है, जो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा था कि रेवती किस एकांकी के पात्र है, तो नए मेहमान की। तो उसी तरह विश्वनाथ किस एकांकी के पात्र है, तो नए मेहमान के पात्र है। तो आशा करती हूँ आप लोगों को क्लियर हुआ होगा इतना सारा ऑब्जेक्टिव। और मैं खुद से कुछ बता देती हूँ कि अगर पूछ दिया सूखी डाली, सूखी डाली एकांकी को दादाजी ने किस पेड़ के भांति माना है, तो बरगद के पेड़ के भांति। और अगर ये बोला जाए कि उनकी जो छोटी बहू थी उनका क्या नाम था, तो बेला नाम था। और बेला किसकी पत्नी थी, तो दादाजी के छोटे पोते की पत्नी थी, ठीक है। और उसके छोटे पोते का क्या नाम था, तो पारस नाम था। और उस, अ, छो-, फिर पूछा जाएगा कि सूखी डाली जो स्टोरी है उसमें बरगद के पे-, पेड़ में, पेड़ के लिए दादाजी ने कौन सा वाक्य को कहे थे, तो वो ये वाक्य था कि वो अपने पेड़, बरगद के पेड़ के एक भी डाली को टूटा हुआ नहीं देखना चाहते हैं। तो इस पे फिर उसकी जो बहू है, मतलब छोटी बहू बेला, क्या जवाब दी थी कि मैं ऐसा डाली बन के नहीं रहना चाहती हूँ जो तो पेड़ के साथ जुड़ी तो रहूँ बल बल्कि उसके विकास में रुकावट बनूँ, मैं सूखी डाली बन के रह, रहना नहीं चाहती। उसके बाद कहानी का मीन सूखी डाली एकांकी का समापन हुआ था इस वाक्य के साथ कि फिर बेला को समझ में आ गया था, वो हंसी खेलते, अ, खुशी से सारे पूरे परिवार को फिर मिलजुल के रहने लगी थी और पूरा फैमिली भी समझ चुका था। तो ये हमारा सूखी डाली से मेन मेन पॉइंट जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो है। और ये भी है कि दादाजी का नाम क्या था, तो मूलराज नाम था दादाजी का, ठीक है। और घर के मुखिया कौन थे अ, सूखी डाली एकांकी में, तो दादाजी घर के मुखिया थे, ठीक। अ, तो ये क्लियर हो गया इधर। फिर आपका, अम, इधर तो सारा जो मेन मेन है वो तो बता ही दी हूँ। और जो भी आप लोग एकांकी सुनिएगा तो उसमें मैं सारे एकांकी जो जो बताती हूँ उसमें मैं ऑब्जेक्टिव भी बताते जाती हूँ, जो मुझे लगता है कि ये सब पूछ सकता है वो सबको मैं पॉइंट करते जाती हूँ। तो आप लोग को जो भी वीडियो मेरा मिलता है एकांकी या स्टोरी नाटक कुछ भी, उसमें सारा चीज़ मेरा क्लियर होता है। तो आप लोग अच्छे और ध्यान से एक एक पॉइंट को सुनिए, बार बार रिपीट करके सुनिए, तो ऑब्जेक्टिव भी क्लियर होते जाएगा और पूरा स्टोरी भी समझ में आएगा। तो थैंक यू, वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आप लोगों को मेरा वीडियो जैसे ही अपलोड हो नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो धन्यवाद, कीप वॉचिंग।